अगर आप पतले दुबले हैं तो आपके अंदर भी डैशिंग लुक, साथियों को इम्प्रेस करने की इच्छा ज़रूर जागती होगी और ये ज़रूर इच्छा होती होगी कि किस तरीके से हम अपना वज़न बढ़ाएं और कैसे हमारा बॉडी भी इम्प्रेसिव बन जाए। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि ऐसे लोग या ऐसे लड़के जिनका शरीर बहुत दुबला पतला है, वो 30 दिन में ही कैसे अपने वज़न को अच्छे से बढ़ा सकते हैं और एक बॉडी को बहुत ही अच्छा लुक दे सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक। मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आसानी से सिंपल घरेलू नुस्खों से और दो तीन चीज़ें करने से आप अपना वज़न 30 दिन के अंदर अंदर बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो आप भोजन करते हैं उसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं। जो भी आप खाना खाते हैं उसके अंदर चार चीज़ें होती हैं। carbohydrates, जो एक तरीके से आपके बॉडी के पेट्रोल की तरह काम करता है, और जितनी भी मीठी चीज़ें होती है जैसे रोटी, ब्रेड, चीनी, ये सब के अंदर कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। उसके बाद आता है fat, चिकनाई जिसको कहते हैं, तो जो तेल वगैरह होता है इसके अंदर, या घी मक्खन जो है इसके अंदर fat होता है, ये आपके बॉडी को, शरीर को शेप देने का काम करते हैं और आपको सेफ्टी भी देते हैं। उसके अलावा आते हैं proteins, जो बहुत ज़रूरी होते हैं आपके मसल्स को ग्रो कराने के लिए, मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, और ये एक तरीके से आपके डिफेंस मैकेनिज्म का काम भी करते हैं। और last but not the least, minerals और विटामिन्स भी आपके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं, इवन आपके बॉडी वेट को बढ़ाने के लिए, जैसे कैल्शियम, फास्फोरस आपकी हड्डियों को मजबूत करता है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स हैं जो आपकी स्किन को ग्लो देते हैं और आपके बॉडी के वेट को गेन गेन करने में मदद करते हैं। कट टू शॉर्ट हम शुरुआत करते हैं कि एक तो आपके दिन की शुरुआत होनी चाहिए कि आप उठते ही कम से कम दो गिलास पानी पिएं, जिससे कि आपका जो फिल्ट्रेशन है वो बना रहे। पानी भी जो है एक बहुत अच्छा मीडियम है वेट बढ़ाने के लिए। अगर आप हाइड्रेशन मेंटेन करके रखते हैं तो आपका वजन अच्छे से बढ़ता है। फिर आते हैं कुछ खाने पीने की चीज़ों में कि हम सुबह में क्या खाएं। तो आपकी सुबह की शुरुआत जनरली ऐसी चीज़ों से होनी चाहिए जिनके अंदर carbohydrates ज़्यादा हैं। तो आप शुरुआत कर सकते हैं बनाना शेक से। दो केले ले लीजिए, उसमें दो चीकू मिला लीजिए, एक गिलास दूध लीजिए और इसको मिक्सी में डाल के इसका शेक बना लीजिए। और सुबह शाम ये शेक सुबह खाली पेट पी लें तो बहुत अच्छा, और शाम को चार पाँच बजे तक पी लें तो बहुत अच्छा है। इसको आप लगातार तीस दिन तक इस्तेमाल करें। इसमें स्वाद अनुसार आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। केला और चीकू यहाँ पे बहुत ही अच्छी मात्रा में आपको carbohydrates देते हैं और जो दूध है वो आपको protein, fat और मिनरल्स देता है। उसके बाद नाश्ते में आप दूध और दलिया इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध आपको again calcium, minerals, protein, fat, क्योंकि एक संपूर्ण आहार माना जाता है दूध, ये प्रोवाइड कराता है। और दलिए के अंदर भी protein होता है जो आपकी बॉडी को ग्रोथ करने में मदद करता है। इसको भी आप रेगुलर अपने नाश्ते में इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर उसके बाद आप आलू का इस्तेमाल करें और आलू और दही के साथ अगर आप खाएंगे तो आपको ये स्वादिष्ट भी लगेगा, आपके डाइजेशन को भी अच्छा रहेगा और दही से आपको कैल्शियम, मिनरल्स मिल जाएंगे और आलू आपको कार्बोहाइड्रेट देगा जो आपकी बॉडी को एनर्जी देगा।
उसके बाद दोपहर के समय आप ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें जिनके अंदर fat थोड़ा ज़्यादा हो, क्योंकि ये देर से पचता है और आपके शरीर में संचित रहता है। तो आप दोपहर में जब भी आप भोजन करते हैं तो अपनी रोटी पे आप घी ज़रूर लगा लें, एक चम्मच घी लगा सकते हैं। घी बहुत अच्छा एक fat है जिसको हेल्दी fat के तौर पे माना जाता है। और आप सब्जी में या दाल में भी घी डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी आपके मसल्स को ग्रोथ करने में मदद करेगा और fat को एब्जॉर्ब करके रखेगा, जिससे आपका वजन तेज़ी से बढ़ेगा। उसके साथ ऐसा fat इस्तेमाल करें जो अच्छा fat हो। Fat दो तरीके का होता है, एक ख़राब fat होता है, एक अच्छा fat होता है। तो जनरली जो जंक फूड होते हैं उनके अंदर ख़राब fat इस्तेमाल किया जाता है। तो आप घर में जैसे जितने भी वनस्पति ऑयल्स हैं, जैसे आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं, घी यूज़ कर सकते हैं। और एक बहुत अच्छी चीज़, आप मूंगफली का सेवन कर सकते हैं। मूंगफली के अंदर protein भी मिलेगा आपको और वहाँ से जो उसका ऑयल है वो अच्छे fat की कैटेगरी में माना जाता है, जो आपके वजन को बढ़ाने में मदद करता है। उसके साथ साथ आप जब भी वर्कआउट करते हैं उस समय आपको उसके बाद फ़ौरन protein की अच्छी मात्रा चाहिए होती है। तो अगर आप सुबह वर्कआउट करें या शाम को वर्कआउट करें, उसके बाद आप protein ज़रूर लें। Protein के लिए आप अंडे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नॉन वेज है तो आप तीन से चार अंडे कम से कम रोज़ाना खाएं। और अगर आप नॉन वेज नहीं है, आप सिर्फ वेजिटेरियन हैं, तो आप दालें इस्तेमाल कर सकते हैं, स्प्राउट दालें यूज़ कर सकते हैं। चने आप अंकुरित चने इस्तेमाल करें। शाम को चने भिगो कर रख दें, सुबह को पानी से निकाल के उनको खा लें या अंकुरित हो जाए तब खा लें, या इनको उबाल के भी इस्तेमाल किया जा सकता है। पूरे ही साबुत चने खाएं, छिलका ना हटाएं, क्योंकि इसमें भी मिनरल्स और विटामिन पाए जाते हैं। या और भी दूसरी तरह के जो प्रोटीन्स हैं उनको आप ले सकते हैं, चाहे वो पनीर से protein आता हो या चाहे आपका दूसरी तरह की दालों से या सोयाबीन से आपको पनीर मिलता हो, तो पनीर ज़रूर प्रचुर मात्रा में लें और फिर आप वर्कआउट का मज़ा आप लेंगे और देखेंगे कि आपका वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। हम वर्कआउट की बात कर ही रहे थे, तो आपको जो वर्कआउट करना चाहिए वो कंपाउंड exercises करनी चाहिए, जैसे पुशअप्स हैं, स्क्वाट है, और आप रनिंग या वॉकिंग भी कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि आपका वर्कआउट 45 मिनट से ज़्यादा ना हो। आप ज़्यादा वर्कआउट करेंगे तो उतना इफेक्टिव नहीं होगा। आप 45 मिनट तक का अपना वर्कआउट करें, जो आपको weight gain करने में बहुत अच्छे से मदद करेगा। शाम का खाना हल्का ही लें, उसमें आप सब्जियां इस्तेमाल करें और भारी भोजन खाने से बचें। अपने डाइजेशन को मेंटेन करके रखें, क्योंकि जितना अच्छा डाइजेशन होगा उतने अच्छे से ये सारी चीज़ें एब्जॉर्ब होंगी और आपकी बॉडी में जाके लगेंगी और आपका वज़न बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। इसके अलावा और मैं दो टिप्स की बात करूंगा। जैसे हमने पानी पीने की बात की थी, तो दिन भर में आपको कम से कम पाँच से छः लीटर पानी पीना चाहिए। सात से आठ घंटे की नींद आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप जब नींद पूरी कर लेते हैं तो आपका शरीर में जो हार्मोन्स हैं उनका बैलेंस बना रहता है और एनर्जी जो है वो संचित होती है और आपको वज़न बढ़ाने में मदद करती है। आपका मूड अच्छा होगा तो आपका वज़न भी तेज़ी से बढ़ेगा। डाइजेशन को मेंटेन करने के लिए आप ऐसे फ्रूट्स जैसे पपाया वगैरह, गुआवा वगैरह ये भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वाकई ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक ज़रूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो that इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलते रहें। Thank you.